Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं सब लोग? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भंडारे वाली पूरियाँ। इनफैक्ट भंडारे से भी ज़्यादा टेस्टी पूरियाँ है। एक्चुअली ऐसे कहना नहीं चाहिए, भंडारे की पूरियाँ बहुत टेस्टी होती है, बट वो आपको पता है जो हलवाई लोग बनाते हैं शादी ब्याह में, है ना, वो उनकी पूरियाँ उतनी फूली नहीं होती है, बस खस्ता होती है। तो ये पूरियाँ फूली हुई भी है और खस्ता भी, और अंदर से एक्सट्रीमली सॉफ्ट है। तो वीडियो को पूरा देखिए, पूरा वॉच करना, स्किप मत करना, जिससे कि आपकी पूरी भी इतनी ही अच्छी बने, फूली हुई और सॉफ्ट और खस्ता पूरी है, ठीक है। तो यहाँ मैंने खाली बाउल ले लिया है और इसमें डाल दिया है मैंने डेढ़ कटोरी आटा, ठीक है। डेढ़ कटोरी आटा मैं लूँगी क्योंकि हमारे यहाँ दो तीन मेंबर ही रहते हैं घर में खाने के लिए। आपके यहाँ जितनी पूरी आपको बनानी है, आटा जितना लेना उतना आप ले लीजिए। इसमें मैं कुछ नहीं डाल रही हूँ, नमक चीनी वगैरह कुछ नहीं डाल रही हूँ। पूरिया का आटा हम सिंपल रेडी करेंगे, बस सॉफ्ट डो लगा के रेडी करेंगे, चिकना एकदम, ठीक है। तो थोड़ी सी मैंने अजवाइन ले लिया, तो अजवाइन वाली पूरी बहुत टेस्टी लगती है और डाइजेस्ट करने में भी ईजी होती है, ठीक है। तो कोई भी फ्राइड चीज़ें आप बनाएं उसमें थोड़े से आप अजवाइन डाल दीजिए, पकौड़े वगैरह कुछ भी बना रहे हैं, पराठे वगैरह, तो अजवाइन बहुत अच्छी होती है हेल्थ के लिए भी, ठीक है। इसकी खुद की प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी होती है, तो अजवाइन इसमें ज़रूर डालें आप लोग। तो बस इसमें आटा हमारा ये रेडी हो गया है, मटेरियल सूखा, बस इसमें थोड़ा सा पानी लगा लगा के रेडी कर लेंगे। और ये मैंने लिक्विड वाटर नहीं लिया है, नॉर्मल पानी नल से चला के लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालें, पूरा पानी एकदम से ना डालें तो वो अच्छा आटा नहीं होता है रेडी, ठीक है, डो अच्छा नहीं होता है रेडी। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी आप इसमें डालें, पानी जो है हाथ में ले लेके डालें उसकी हेल्प से, जिससे आपको आइडिया होगा, ठीक है। ऐसे नहीं कि डायरेक्ट डाल दिया फिर वो पतला हो जाता है, इसमें मिक्स करते तो आटा अच्छे से रेडी नहीं होता है, तो इसी वजह से आपकी पूरी फूली फूली नहीं बनती है, ठीक है। तो इस तरह से हम आटा अपना रेडी करेंगे अच्छे से, इसकी मसल मसल के कुटाई करके। और लास्ट में तक देखिए वीडियो को, लास्ट में मैं आपको कुछ टिप एंड ट्रिक्स दूंगी हमेशा के जैसे, जिससे कि आपकी पूरियों को अच्छी बनने में हेल्प हो सके। जिनको शिकायत रहती है कि हमारी पूरियाँ फूलती नहीं है और ज़्यादा ही खस्ता हो जाती है ना, देखो खस्ता पूरी अच्छी लगती है बट इतनी भी नहीं कि वो फिर पापड़ जैसे हो जाए, है ना। और सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट पूरी अच्छी लगती है बट मुझे थोड़ी सी खस्ता ही पूरी अच्छी लगती है, ठीक है। बट अंदर से सॉफ्ट होनी चाहिए, तो सॉफ्ट ऐसे भी नहीं हो कि कच्ची कच्ची हो कि कुछ लोग क्या करते हैं कि उसको कम सेकते हैं जिससे कि उस मतलब सॉफ्ट रहे, तो ऐसा नहीं है। आपने देखा है पूरियाँ, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको दिखा दिया कितनी अच्छे से रेडी हुई है, एकदम ऐसा ही गोल्डन ब्राउन कलर उसमें आना चाहिए, तो ऐसे ही मुझे पसंद है पूरियों का, ठीक है। तो ये देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा दो ड्रॉप पानी की, रिफाइंड ऑयल की सॉरी, डाल के इसे चिकना कर लिया था। और मैंने इस आटे को यहाँ पाँच मिनट रेडी मतलब होने के लिए रखा था, पाँच मिनट आप रेस्ट दे दीजिए इसको। और यहाँ मैंने इतना ये रेडी हो रहा है ना, तो मैंने यहाँ पे टिश्यू पेपर एक बाउल में लगा के रेडी कर लिया है, जिससे कि मैं पूरी इसी पे निकालूंगी और थोड़ा सा जो ऑयल बच जाता है पूरी में फ्राई करते टाइम वो इसे सॉक कर लेगा टिश्यू पेपर, ठीक है। तो इस तरह से आप करें। और मैंने आटे को देखिए रेडी हो गया है, पाँच मिनट ही रखना है बस, ज़्यादा रेस्ट नहीं देना है इसको। और बेलन पे लेके थोड़ा सा हल्का सा मसल लिया है, ज़्यादा नहीं मसलना, छोटी छोटी सी लोई बना के रेडी करें आप, ठीक है। जिस भी आकार की आपको पूरी पसंद है, ट्रायंगल, स्क्वायर या फिर गोल सर्कल में राउंड शेप की, या बड़ी या छोटी, इस तरह से मुझे मीडियम साइज़ की पसंद है, गोल पूरियाँ पसंद है, ठीक है। तो शेप का मैं एक अलग से वीडियो डालूंगी आपके लिए, जिससे आपको बहुत हेल्प हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से पूरियाँ इसकी बेल के रेडी करें। और गाइस पूरियों को मोटा नहीं रखना है, वरना वो बीच में अंदर कच्चा कच्चा आटा आता है बिल्कुल ख़राब लगता है, ठीक है। पूरियों का आपको कैसे बेलना है, जितना आप रोटी की थिकनेस रखते हैं उतनी ही आपको पूरियों की थिकनेस रखनी है, ठीक है। तो पतला बेल के रेडी करना है, पतला एकदम जैसे स्प्रिंग रोल की जो शीट होती है उतना भी पतला नहीं, बट जितनी रोटियों की आप मोटाई रखते हैं, थिकनेस रखते हैं, उतनी ही आपको पूरियों की थिकनेस रखनी है, ठीक है। तो पूरियों को आपको जो है आटा लगा के नहीं बेलना है, जैसे डस्ट कर लेते हैं आटा रोटी के टाइम पे, ऐसे नहीं। उसको थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालिए चकले बेलन पे और या फिर हाथ पे ले लीजिए, तो ग्रीस कर लीजिए। इस तरह से आपको रेडी करना है, क्योंकि तेल में फिर आटा जो है ना वो किरकिरा लगता है, बिल्कुल टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो कुछ लोग करते हैं ऐसा, बट एक बार ऐसे करके देखिए, बहुत टेस्टी आपकी पूरियाँ बन के रेडी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से देखिए ईजीली बेल जाती है, बिल्कुल चिपकती नहीं है। तेल क्योंकि चिकना होता है तो ईजीली देखिए मैं उठा उठा के कर रही हूँ। कुछ लोगों को ये भी दिक्कत आती है कि आप मतलब चकले को ही घुमाते रहते हैं, है ना, चकले को घुमा घुमा ये ईजी आपको जिस तरह से कंफर्टेबल लगे आप इस तरह से बनाएं इसको। तो सारी पूरियाँ जो है मैंने आपके सामने बना के दिखाई है आपको। अब मैं आपको दिखा देती हूँ उसकी थिकनेस मैंने कैसे रखी है, ठीक है। तो थिकनेस देखिए इस तरह से थिकनेस रखनी है, इस तरह से, ठीक है। और इस तरह से नहीं रखना है कहीं से मोटा कहीं से पतला, तो इसीलिए आपकी पूरियाँ फूलती नहीं है। जिन लोगों को शिकायत होता है कि हमारी फूलियाँ हमारी पूरियाँ कहीं से फूल जाती है कहीं से नहीं फूलती है, तो वो उसका रीज़न ये होता है कि आपकी पूरियाँ कहीं से मोटी है कहीं से पतली है, ठीक है। तो उसको इवन उसमें, और तेल का जो टेम्परेचर है वो मीडियम हॉट होना चाहिए, ज़्यादा एकदम खोलता हुआ नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। अगर ठंडा होगा तो आपकी पूरी मठरी के जैसी हो जाएगी, ठीक है, पापड़ के जैसी। ज़्यादा गर्म होगा तो आपकी पूरियाँ ऊपर से तो सिक जाएगी, अंदर से आपकी पूरियाँ कच्ची रह जाएगी, ठीक है। तो ये देखिए मेरी पूरी चिपक गई है साइड में, तो उसको निकाल लिया है मैंने। ऐसे आपके साथ भी होता होगा गाइस, है ना। तो ये देखिए कोई भी पूरी मेरी ऐसी नहीं कि फूली नहीं है, सारे पूरे फूल फूल के रेडी हो गई है। बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक आप इसको रेडी कीजिए। उससे क्या होता है, अगर आप इसको अच्छे से सेकेंगे ना तो उसके ऊपर ऑयल नहीं रहता। किन्हीं किन्हीं की पूरी में ऐसे होता है, उनको शिकायत होता है कि पूरे में ऑयल सोक कर लेती है पूरियाँ, पूरियों में ऑयल भर जाता है ना, तो ऊपर ऑयल दिखता रहता है। तो ऐसा नहीं है गाइस। अगर आपकी पूरी अच्छे से सिकी होगी तो आपकी पूरी भी उतनी ही टेस्टी बनेगी, बिल्कुल ऑयल नहीं होता। किन्हीं किन्हीं शिकायत होता है कि उनकी पूरियों में जब उनको खाने के लिए बाइट बनाते हैं तो उसमें तेल निकल जाता है, उंगलियों पे तेल आ जाता है, तो नहीं, ऐसा नहीं होता है। मैं आपको टिप एंड ट्रिक्स देती हूँ। यहाँ पे मेरी पूरियाँ देखिए ऑलमोस्ट रेडी हो गई है।
है ना। सारी पूरियाँ आपने देखी है, सारी पूरियाँ फूली हुई है सारी, इसलिए मेरा एम आपके दिखाने का ये होता है कि देखिए इस तरह से आप पूरी बना सकते हैं जिनमें एक भी पूरी आपकी बेकार नहीं जाएगी, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो भी ख़त्म होने वाला है, ज़्यादा लंबा हो जाएगा, बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको टिप एंड ट्रिक्स दे देती हूँ आपको कुछ, ठीक है। पूरी सब रेडी हो गई है बनके। तो यहाँ पे देखिए आपको ना आटा जो है, फर्स्ट टिप है कि आटा जो है ना हार्ड ना ज़्यादा सॉफ्ट, ऐसा बना के रेडी करना है जिससे आपकी पूरी फूली हुई सॉफ्ट और ऊपर से खस्ता रेडी होएगी। आपको जो है पाँच मिनट रेस्ट ज़रूर देना है अपने आटे को, जिससे वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, ठीक है। आपको तेल जो है मीडियम हॉट रखना है, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म। ठंडा होगा तो खस्ता बनेगी और गर्म होगी तो अंदर से कच्ची रह जाएगी पूरियाँ, ठीक है। और अजवाइन ज़रूर डालें, पूरी को डाइजेस्ट करने में हेल्प मिलती है।
बिना किसी सूजी दूध में हम आटा गूंदे, ये देखिए।
आटा पानी जो है थोड़ा थोड़ा सा डालें, मतलब आटा बनाते समय, ठीक है। तो इस तरह से आपकी पूरी बहुत अच्छी बनेगी। वीडियो पसंद है उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।